हेलो एवरीवन, दोस्तों आज एक फिर नया सवाल है। दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि root one upon I plus one upon J का मापांक एवं कोणांक ज्ञात कीजिए। दोस्तों इसको करने के लिए सबसे पहले आप क्या करना पड़ेगा है दोस्तों, इसको लिखिए, उसके बाद इसका परिमेयीकरण कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, इसको परिमेयीकरण, दोस्तों इसको हम अलग अलग लिख सकते हैं इस तरह से, ठीक है ना दोस्तों। सॉरी यहाँ नीचे माइनस है दोस्तों, ध्यान देना है। इसको हम अलग अलग लिख सकते हैं दोस्तों। तो इसका परिमेयीकरण करेंगे तो हमने पहले ही बताया था कि इसकी संख्या क्या होती है, बदल जाती है दोस्तों, इसकी संख्याएं बदल जाती हैं इस तरह से रूट में। अब देखिए दोस्तों, ये है क्या माइनस, ये भी क्या है माइनस। अब ध्यान देना है, वन है वन आई वन आई, और यहाँ पर प्लस है, यहाँ माइनस है, ठीक है ना, ये दोनों माइनस हैं, ठीक है। और ये सॉरी यहाँ तो प्लस हो जाएगा दोस्तों, और यहाँ पर प्लस हो जाएगा ए माइनस बी का और ये प्लस बी का। देखिए one A square plus B square का फार्मूला बना, बट रूट से रूट कैंसिल हो जाएगा, इसलिए वन प्लस आई यहाँ पर बचा, ठीक है दोस्तों। और यहाँ से अगर करें तो ये भी क्या होता है, A square plus B square cancel, तो बचे क्या वन माइनस आई, ठीक है दोस्तों, इस तरह से, ठीक है। अभी करना क्या है दोस्तों, ध्यान देना है। अभी करना है कि अगर हम इसका परिमेयीकरण फिर से करते हैं, ठीक है ना दोस्तों। अभी तो क्या किया कि दो समझ लो दोनों पक्षों में क्या किया, स्क्वायर से गुणा किया। अब ध्यान देना, अब इसका अगर हम परिमेयीकरण करते हैं, क्या अब इसका परिमेयीकरण अगर हम करें तो plus one I plus one I. अब इसका अगर हम परिमेयीकरण अब करते हैं तो ये बचेगा क्या, one plus I plus I plus I square, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर बच जाएगा one plus one. Plus one क्यों आया, क्योंकि आई आई स्क्वायर करके माइनस करेगा, तो इसलिए इसको लिख दिया मैंने क्या, प्लस। अब इसको ऐड करते हैं, तो इसको अगर हम ऐड करते हैं तो हमारा आता है क्या, I one plus two I minus one, minus one से वन कैंसिल, तो बचा क्या दोस्तों, और यहाँ से वन वन जोड़ेंगे टू आ जाएगा। तो यहाँ से आ सकता है क्या, zero plus two I अपान में टू, इसलिए वन से वन कैंसिल, तो जीरो प्लस आई बचा। जीरो प्लस आई को अगर हम ए आई बी के रूप में तुलना करेंगे, ठीक है दोस्तों, थोड़ी दिख नहीं रहा है तो आगे बढ़ते हैं। और देखिए इसको हम लिख सकते हैं जीरो प्लस वन, तो इसलिए इसको लिखेंगे ए प्लस आई बी से तुलना करेंगे तो ए इक्वल टू जीरो आ जाएगा, बी इक्वल टू वन, ठीक है दोस्तों, बी इक्वल टू वन हो जाएगा। तो यहाँ से अगर हम मापांक ज्ञात करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों हमको बोला क्या है, मापांक ज्ञात करना है, तो मापांक के लिए क्या होता है, मापांक के लिए होता है।
ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर जीरो तथा बी का स्क्वायर वन, ठीक है ना, वन का स्क्वायर है। हम्म तो इस प्रकार अब देखिए मापांक ज्ञात करने के लिए क्या बोला, मापांक ज्ञात करने के लिए बोला कि अब देखिए यहाँ से घटाएंगे तो क्या आ जाएगा वन, तो मापांक वन आ गया, ठीक है ना दोस्तों, वन, इसलिए यहाँ पर लिखेंगे क्या इसको, मापांक, ठीक है ना, मापांक वन आया। अब देखिए मापांक वन आया तो हमको कोणांक ज्ञात करना है, कोणांक, तो कोणांक किस तरह से ज्ञात करेंगे दोस्तों, हम कोणांक इस तरह से ज्ञात करेंगे। कोणांक का फार्मूला होता है थीटा, ठीक है ना दोस्तों, थीटा इक्वल टू होता है टेन इनवर्स, ध्यान देना है, टेन इनवर्स क्या होता है, बी बाई ए, इस प्रकार होता है, ठीक है दोस्तों, बी बाई ए होता है। अब देखिए अगर हम बी बाई ए करते हैं तो थीटा इनवर्स क्या होता है, टेन इनवर्स में। अब देखिए बी की वैल्यू हमको क्या प्राप्त है वन, लेकिन ए की वैल्यू क्या प्राप्त है जीरो। इसको क्या कहते हैं पता है आपको, आर भी कह सकते हैं या जेड भी कह सकते हैं, आर, ठीक है ना, ये क्या है हमको आर प्राप्त हुआ। अब देखिए ये क्या होता है टेन इनवर्स, अगर हम टेन इनवर्स वन की बात, जीरो की बात की जाए तो क्या आता है टेन इनवर्स टेन जीरो, ठीक है ना, टेन जीरो, ठीक है ना दोस्तों, और टेन जीरो क्या होता है नब्बे अंश का मान होता है, इस तरह से। तो टेन से टेन कैंसिल, अगर थीटा इक्वल टू बात करें ये नाइन्टी क्या होता है पाई बाई टू होता है। तो अगर हम डोएमर के नियम से देखें या ध्रुवीय प्रमेय ज्ञात करें, ठीक है ना, ध्रुवीय रूप, ठीक है ना, ध्रुवीय रूप क्या होता है हमारा, लिखना है क्या ध्रुवीय रूप, इस तरह से। ध्रुवीय रूप के लिए फार्मूला होता है R cos theta plus I sine theta. अब ध्यान देना दोस्तों आर की वैल्यू अभी हमने निकाला वन, इसलिए वन तो लिखेंगे नहीं, चलिए ठीक है, कॉस थीटा रखा, ठीक है, इस तरह से कॉस थीटा रखा, वन तो रख नहीं सकते, प्लस आई, और थीटा के स्थान पर हम रख सकते हैं क्या पाई बाई टू, इस प्रकार I sine pi by two. दोस्तों इस तरह से हम ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, हमको ज्ञात क्या करना था, सिर्फ यहाँ तक ज्ञात करना है, ओके, तो यहाँ से हो गया। दोस्तों उम्मीद हो आप लोगों को समझ में आएगा। दोस्तों अब हम लोग स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट डे। दोस्तों इसी तरह वीडियो बने रहिए और हमारे कंटेंट को सुनते रहिए। धन्यवाद।